नमस्ते आप सभी को, आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज हम बनाएंगे poha, बहुत ही आसान तरीके से और कुछ मिनटों में ही। और अगर आप सभी को मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। poha बनाने के लिए सबसे पहले हम कढ़ाई को गर्म करेंगे, उसमें तेल डाल देंगे। जब लगे तेल गर्म हो चुका है तो उसमें जीरा डालेंगे, फिर हम इसमें राई डालेंगे, इसमें हरा मिर्च डालेंगे। हरा मिर्च डालने के बाद इसमें कड़ी पत्ता डालेंगे और इन सबको अच्छे से मिला लेंगे। और हाँ, इसमें हम चीनी स्किप किए हैं, अगर आप डालना चाहें तो एक स्पून चीनी डाल सकते हैं। और जब देखिए ये अच्छे से मिक्स हो जाए तो इसमें अब हम प्याज डालेंगे, फिर इन सबको अच्छे से फ्राई करेंगे। अब आप देख सकते हैं प्याज अच्छे से फ्राई हो गया है। गैस को हमेशा लो फ्लेम पे ही रखेंगे। अब हम इसमें नमक डालेंगे। नमक डालने के बाद इसमें हल्दी डालेंगे। अब इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे कि ये प्याज में अच्छे से मिक्स हो जाए। ये जब अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो इसमें लाल मिर्च डाल देंगे। लाल मिर्च आप स्किप भी कर सकते हैं, पर लाल मिर्च से कलर काफ़ी अच्छा आता है। अब देखिए, अब हम poha डालेंगे जो हम धो करके रखे हुए थे। और इस poha को डालने के बाद अब इसको मसाले में मिक्स कर लीजिए। और ये देखिए, ये मसाले में अच्छे से मिक्स हो रहा है। अब हम इसमें बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डाल देंगे। धनिया पत्ता से टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। इसके बाद इसमें मूंगफली डालेंगे। मेरे पास फ्राई की हुई मूंगफली थी, आप इस मूंगफली को अलग से फ्राई करके भी डाल सकते हैं। अब इन सबको अच्छे से मिला लेंगे और ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है। अब हम ये सब मिक्स करके गैस को ऑफ़ कर देंगे। पोहे से काफ़ी अच्छा स्मेल आ रहा है। आप देख सकते हैं कि हमारा poha बन के तैयार हो चुका है। अब जैसा कि आप देख रहे हैं, हम इसको एक सर्विंग प्लेट में निकाल रहे हैं। ये देखिए poha कितना अच्छा दिख रहा है। अब हम इसमें नींबू और प्याज डाल करके सर्व करेंगे। और हमेशा की तरह अगर आप सभी को मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you.